मा की नाज पच्चों से बन्धी होती है कट जाने पर भी नहीं कटती है वो रिष्टा और गहरा हो जाता है लेकिन ठाकुर साथ हमारे इस मा बेटी के रिष्टे से भी नाराज है लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि आभख कोई नहीं है हम उसकी मा अभी जिन्दा है जरूरत पड़े तो हम करेंगे आफा का कन्यादान आखे ले कोई कमी महसूस नहीं होने देगा उसका यह मा मा अभा को पूरा एपिसोड देखे जी फाई पर जिस स्वन भवन में आप बच्पन से खेड़ी है आज उस स्वन भवन के कोने कोने को तुमें सवारना होगा अब अपने घर को अपने हाथों से सवारना परिवार को अपना बना कर खुशिया बाटना हर बहु का फर्ज होता है और एक पत्नी का फर्ज होता है शाम तक अपने पती का इंतजार करना उसे खुश रखना उसकी सेवा करना सेवा? सेवा? अब देखिए सुभा सुभा जब पती उठे तो उसे करमा गरम चाय का प्याना देगा दिन में उसका मन पसंद खाना बनाना और रात को जब ओ दिन की सबसे पहली चाय तो दादी को मिलेगी फिर सर मदलब पापा को और फिर सब का नमबर आएगा इतने लोगों का प्यार पाके अगर आप हमें भूल गई ना तो इसा कभी नहीं होगा और क्या क्या होगा कुछ नहीं बहुत बाते हो गई अब आराम कर लो सान्या बिटा जी आज करन होस्पितल से घर आ रहा है वो तो जाने ही पाएगा उसके शादी के कपड़े बिटा तू ही जाके लिया जी दादी मैं क्या कह रहा था सुन्वीर हां सवार्ना भवन की सजावत का जिम्मा तेरा है जी खुशी इस खर में बहु बन के आएगी जी आप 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 इस शादी से खुश है खुश बहुत खुश हुआ है कितना अच्छा मोका है हमारे लिए भी माद नई संजय क्या पल होगा वो जब शादी होगी मेरे बेटी की उस ठाकुर की बेटी के साथ ऐसी धो मचाऊंगा इस सब लोग यह मजारा देखते रहे जाएंगे बहुत मजाएगा बहुत मजाएगा बीदी पीछे आंगन में है अलवाई खाना बना रहे है वो देख रही है यह पंडी जी ने आई अभी तक तुम्हें काम करो फोन करके बूछो बात क्या है कर दूगी जाने किस काली कलम से भाग लिखा कर लाई है यह लड़की पहले जब शादी हो रही थी तो एक्सिलेंट होगी अब जब फिर से शादी हो रही है तो बाप शरीक नहीं होना चाहते नचाने और क्या क्या होगा ज़्यादा बखवास बात करो जो काम का है वो करो जाओ अरे परकाश बेटा मंडब तयार हुआ और अभी कितनी तयारियां बाखी है बस ठंडे पानी और शर्बत के लिए बरफ महीं आई अब तक मताओ माना कि सिर्फ दोनों घरों के लोग है कि बेटा हमारी तरफ से कोई कमी नहीं रहनी चाहिए ना जी बिल्कुल अचा सुनों वो बनवारी है ना फूलो वाला मैंने उसको हार तैयार करने के लिए का रहा है आतो बेलेते है जाओ जाओ पैसे तो लेते जाओ एक यह एक यह लो अबरिश प्टब इदे यह यह संसकार बेटा जी मामाजी बेटा मैं समझता हूँ इस वक्त तुम क्या मैं सुषकर रहे हूँ मैं जानता हूँ जो हुआ उसे सहपाना बहुत मुश्किले लेकिल बेटा वक्त धीरी धीरी सब जखम भर देता है मामाजी अब ऐसे क्यों कह रहे हैं मैं तो बिल्कुल बड़ी हूँ वो कहते हैं न टिप टॉप मैं तो बिल्कुल टिप और अब मेरे बारे में सोचना बंद कीजिए बारात के बारे में सोची जो किसी भी वक्त आती होगी अब इस हालत में यहां क्यों अपनी दुल्हन को सबसे पहले सजते हुए देखने का हक मेरा है है ना वैसे मैं तुम्हें यह जेवर देने आता हुए पर बात को जम नहीं रही तुम मेरी दुल्हन नहीं लग रही अरे हम अच्छे नहीं लग रहे है यह लाएंगा यह चुन रही हमें तो लगा था हम आपको बहुत पतन आएंगे पसंद तो आप में बहुत है अब लग रही है आबा मेरी दुल्हन नहीं पता है मेरा मन क्या कर रहा है कि यह बारात वारत सब छोड़ों और तुम्हें बस अभी यहां से उठाके ले जो और हम बस दुना भाग चलेंगा अब चाहिए यहां से अबा दी वो जल्दी वो जल्टी जल्दी से टेयार कर देती हूँ आबैट खाले। हमें तो यकीन ही नहीं होता सब लोगों ने हमारे और करन के रिष्टे को अपना लिया सची हमने कभी सूचा ही नहीं था कि करन और हमारी शादी सब के आशिरवात के साथ हो कि दी क्या हुआ अपती परिशान क्यों है आपाव वो कि मां क्या बात है हमें बताएए अबा अबा सब के नसीब में हर खुशी नहीं होती है किसमत कोई न कोई खुशी चिन लेती है सबसे जिससे आज तुम्हारी किसमत में तुमसे खुशी चिन लिया है माई अशिब आप क्या कह रही हैं हमें ठीक से बताएए ना बेटी का विवाहत तब सब बूर नहीं होता है जब उसकी पिता उसका कन्यादान करते है लेकि तुम्हारा कन्यादान सिरु तुम्हारी माँ ही करेगी तुम्हारे पिता इस विवाह में हिस्सा नहीं लेंगे सब के नसीब में हर खुशी नहीं होती किसमत कोई न कोई खुशी चिन लेती है सबसे जिसे आज तुम्हारी किसमत में तुमसे खुशी चिन गी है माई ये सिब आप क्या कह रही है हमें ठीक से बताएगे ना बेटी का विवाहत तब सब बूर न होता है जब उसके पिता उसका कन्यादान करते है लेकिन तुम्हारा कन्यादान सिर्फ तुम्हारी माँ ही करेगी तुम्हारे पिता इस विवाह में हिस्सा नहीं लेंगे और ना ही तुम्हारा कन्यादान करेंगे मैं माफ़ करतीजी एक बार हमारी तरफ तो देखिए पिताजी हम आपके आश्रवाद के बिना थासे नहीं जा सकेंगे क्या आश्रवादे हम तुम्हें स्वर्णाभा यह आश्रवादे कि जाओ जाओ उसकुल का मान बढ़ाओ जाओ उस खांदान की हिस्जत के लिए अपना सर्वस्व नहचावर कर दो वो खांदान वो खांदान जिसके दिल में तुम्हारे लिए जरावी कद्र नहीं यह आश्रवादे हम क्यों क्यों तुमने नौकरी की स्वर्ण भवन में आभा क्यों वो जगमान प्रसाद तुम्हें अपनी बहु नहीं अपना घुलाम बना कर ले जा रहा है यहां से क्योंकि हम हम जानते हैं आभा उसकी मंच्शा सिर्फ हमेरे चोट पहुचाने की है तुम्हें अपनी बहु सुईखार करते की नहीं है तो अब ऐसे में हम अगर तुम्हें आश्रवाद देते हैं तो आश्रवाद आश्रवाद नहीं श्राप बन जाएगा तुम्हारे लिए जाओ आपा हम जग्मान प्लसाद की बहू का कन्यादा नहीं कर सकते हम नहीं कर सकते कर दो क्या है कि में एक एक की एक किसी की बहु बनने का मतलब ये तो नहीं होता ना कि हम आपकी बेटी नहीं रहें की मुझे बतावला कॉन साथ है अच्छी लगे तेरी सारी बाते क्यों होते होते तु भी प्यारा हो नहीं कुछ भी अच्छा लगता है तु मैं तेला था मैं तुम हो कया अच्छा तो है तुम मेरे कौन हो तुम मेरे कौन हो अच्छा तुम मेरे कौन हो अच्छा तुम हो यद को अच्छा अच्छी तो है कैसा लग रहा हुआ बहुत अच्छे लग रहे हुआ मैं तुम्हा यली बहुत खुश्यू करन तुम्हे अभा जैसी तनी अच्छी लड़की मिल गए तुम्हे जिसे चाहा तुम्हे वो मिल गया I know Sania, मेरे मुश्किल सामय में तुम्हे मेरा साथ दिया Thank you so much तुम्हे अच्छी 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 को नी मिल सकती You're the best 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 Chalo जाथे चिकनी चुपडी बाते कंडी कोई सुरत नी पेट Sorry, sorry, sorry Nice Nice Karan, तुम्हे अच्छी नहीं पहनी कितना टाइम लगाते हैं तुम्हे तैयार उनमें पता है, नीचे सब लोग तुम्हारा बेट कर रहे है Ma, वीखो पारात आ रही है लड़के वाले आगे अच्छोर के लोगी है लड़के लिए खीज स्रेच dei क्या हुआ पापा वाँ क्यो रुख गए? मैं देखता हूँ क्या हुआ भाईया आपने गाड़ी के रोग दी? माराब यहां से जाएगी पापा बात तो से देज बारा लोगों को बुलाने की हुई थी ना? मैंने भी कुछ पास दोस्त और घरवालों को यह बला है रिश्दारों को बला है तुम्हें इतनी चिंता करने की क्या जोड़ी है हाँ क्या हो? करन पापा ने कहा के उन्होंने कुछ खास दोस्तों को बुला है पापा ने कहा के उन्होंने कुछ खास दोस्तों को बुला है झाल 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 कर दो कर दो कर दो सुनिया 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 हाकुर्स आपके घर तक बारात यहीं सही जाएगी पैट वाले आओ कर दो कर दो कर दो कर दो झाल झाल मेहमान कुछ ज्यादा लग रहे रागो भाया आप क्या करें बहना आप चिंता मत करें मैं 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 कुछ करता है रागो अगर तुम कहो तो बाहर कुर्सियां लगवा दूँ घर से मंगवा कर 25 आदमियों के बैठने का इंतजाम तो होई जाएगा लेकिन वर्माजी बहुत ज्यादा लोग हैं रागो भाया मेरे एक दोस्त का टेंटा हूस है मैं अभी उसे फॉन करके बोल देता हूं कि यहां टें तो लगी जाएगा आप उन्से कहिए जितने जल्दी संभव हो सामान यहां लिया है मेरे ख्याल से यह उपाई ठीक है धन्याभाद बहुत बहुत धनेवार शर्माची क्या बेहुत के हैं पापा अगर इतने सारे लोगों के सामने अंकल से तोंकुछ भी कहोगे ना तो पर विवार की बद्नामी होगी थमचो इस समय रहने दो सब ठीक हो जाएगा हम से जितना हो पाएगा हम करेंगी बारातियों का स्वागत करना हमारे लिए सम्मांग की बात हुए हम अभी आएगा एह हम अभी खरा की खरा की बात है और व तो ऑष्चत्र घिसाएव सब्सक्स कास्eredक आखर्छन झाल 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 प्रश्ग झाल झाल प्रकाष भी यह बस अंदर जाई है जाई है जाई है यह सब क्या है पापा तुम चाहते हो कि बारातियों का स्वागद भी ठीक से नहों इसने कहता इतने बाराती बुलाने के करण कि इस समय रहने बिस सब ठीक हो जाएगा हम से जितना हो पाएगा हम करेंगे बारातियों का स्वागत करना हमारे लिए सम्मान की बाता प्रकाश अंदर चलके बाकी के रस्मे में पूरी कर लाएग एक मुड़े एक रसम और पूरी कर लेते हैं करन्द भाएगा करन्द आ फ्रकाश भी यह मुझ से बड़े करन्द एक झाल आया करन्द इस तरह कि अधिन करन्क अधर कि आया मैंने उनके पाउंचों कर उंकादर किया कुछ अलग तो नहीं किया ना चले इतनी सारे बारातियों के लिए इतनी चोटी सी जगह कैसे जी वो आंगन में बैठने का इंतिजाम हो रहा है टेंट हाउस से वो समान आ रहा है वाँ क्या खूब इंतिजाम किया था कुछ साथ ने वाँ सेंसकाद मेरे बेटे विमल और शेली की शादी हुई थी तो शेली के पापा ने वाह का इंतिजाम किया था कई तरह के पकवान थे विठायां थी शर्बत वाह कमान एक भी बरादी कोई शिकायत नहीं थी ना मान सम्मान की ना बैठने की व्यवस्ता की ना खाने पीने की आज तक लोग बोलते हैं क्यों शेली बोलते थकते नहीं लोग लटा दीडी क्यों बाबा अब अभी मा के तास चाहिए अभी हम उनके साथ ऐसा बर्दा होते नहीं देख सकते प्लीज चाहिए मा आमें आपसे कुछ ज़रूरी काम है माफ कीज़ें मा भी आदे पूरा एपिसोड देखे जी फाइपर क्यों आपसे बारी किसान प्लावी काम है साहिए एप प्लावी क्यों आपसे ज़रूरी आपसे ज़रूरी क्यों आपसे झाल झाल